हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? उम्मीद है आप अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बताएंगे कुछ ऐसी आदतें हैं जिनको आप जाने अनजाने में करते हैं, लेकिन वो आदतें जो आपके शरीर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही हैं। वो आदतें क्या है, आइए इस वीडियो में हम जानते हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप वीडियो को छोड़ के ना जाएं, वीडियो को पूरा देखें और लास्ट तक देखें। दोस्तों आइए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, चैनल में अभी आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि सुबह फ्रेश होने से पहले कहते हैं कि भैया जब तक हम तम्बाकू नहीं खाएंगे तब तक हमारा प्रेशर नहीं बनता है, और कुछ लोग कहते हैं कि जब तक हम चाय नहीं पियेंगे तब तक हमारा प्रेशर नहीं बनेगा। दोस्तों इन आदतों को आपको सुधारनी पड़ेगी। आपको ये ज़रूरी नहीं है कि आप जब तक तम्बाकू नहीं खाएंगे, जब तक गुटखा नहीं खाएंगे, जब तक एनर्जी आपको नहीं मिलेगी, जब तक आपका प्रेशर नहीं आएगा। वो तो आपकी एक मानसिक बीमारी हो गई है, आपकी एक सोच हो गई है जो ये चीज़ बार बार कहती है करने के लिए कि भैया गुटखा खाएंगे, सुरती खाएंगे, तम्बाकू खाएंगे और चाय पियेंगे तभी हमारा प्रेशर आएगा। दोस्तों जाने अनजाने में आपको पता नहीं होगा कि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि आप पानी पीजिए सुबह उठ के। सुबह उठिए, आप बिना मंजन कुल्ला किए 2-3 गिलास पानी पी लीजिए। इतना पानी पी लीजिए कि आप उल्टी कर दीजिए। एक दिन कीजिए, 2 दिन कीजिए, 8 दिन तक कीजिए, आप देखना आपको फिर वही आदत लग जाएगी कि आप बिना पानी पिए फ्रेश नहीं होंगे। सुरती और तम्बाकू गुटखा और चाय का जो है आपका जो नशा है वो ख़त्म हो जाएगा, आपकी आदत ख़त्म हो जाएगी इन सब पीने के बाद फ्रेश होने की। आप सबसे पहले उठेंगे और सबसे पहले पानी मांगेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों ब्रेकफास्ट। दोस्तों ब्रेकफास्ट जब आप करने बैठते हैं तो सबसे पहले आप चाय या कॉफ़ी ले लेते हैं, उसके बाद उसमें ब्रेड हो गया, नमकीन हो गया और कुरकुरे, टोस्ट वगैरह, जाने क्या क्या आप लोग जो है नाश्ते में कर लेते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए उन सब चीज़ों में ना तो प्रोटीन्स है, ना तो विटामिन्स है, ना तो कार्बोहाइड्रेट्स है। हम क्यों नहीं उन चीज़ों को शामिल करते हैं अपने ब्रेकफास्ट में जिससे कि हमको प्रोटीन्स मिले, कार्बोहाइड्रेट्स मिले और फैट्स मिले, जिससे कि हमारा शरीर बने और जो हम खाएँ वो पचे। और जब जो चीज़ हम खाएंगे, जब वो चीज़ पचेगा तो हमारे शरीर को ऊर्जा मिलेगी और हमारा शरीर कभी थकेगा नहीं और बीमारियां हमारे नज़दीक नहीं आएंगी। इसलिए आप दूध में दलिया बना सकते हैं, उसमें हल्का सा घी डाल दीजिए, बादाम पीस के डाल दीजिए और उसको पूरा गले तक खाइए, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया सा पचेगा भी और आपके शरीर में काम भी करेगा। नेक्स्ट है, एक सबसे ख़राब आदत आपकी ये है कि खाना खाने के बाद तुरंत लेट जाते हैं। भैया खाना तो आपने खा लिया पेट भर के, खाली तो जगह बिल्कुल नहीं छोड़ा पेट में, लेकिन चलिए खा लिया कोई बात नहीं, तो खाना खाने के बाद आपको लेटना नहीं है तुरंत। आप लेटिए नहीं, क्योंकि जो खाना आपने खाया है लेट जाने से वो खाना वहीं का वहीं पड़ा रहेगा, उसमें काम होएगा नहीं, पाचन क्रिया उसमें होएगी नहीं, तो खाना पड़ा का पड़ा रह जाएगा और बाद में आप कहेंगे कि एसिडिटी हो गई और गैस बन गया, पेट भी फूल गया हमारा। तो खाना खाने के बाद कम से कम आधे घंटे तो टहलना ही चाहिए आपको, ताकि जो खाना आपने खाया है उसका कम से कम वर्क तो हो सके, वो खाना पच तो जाए।
खाना पचने के बाद उसमें जो विटामिन्स हैं, जो कार्बोहाइड्रेट्स है, जो मिनरल्स है, वो आपको शरीर मिल तो जाए शरीर को आपके। तो इसलिए खाना खाने के बाद तुरंत लेटें ना, थोड़ा टहलें। नेक्स्ट है, जब आप मार्केट जाते हैं तो वहाँ पे चाउमीन खा लिया, बर्गर खा लिया, मोमोज़ खा लिया, खा के जीभ का स्वाद तो बढ़ा लिया, बहुत अच्छा लगा, हाथ मुँह धो लिया, पानी भी पी लिया, चलिए कोई बात नहीं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि वो सब चीज़ें जो हैं कितना नुकसान कर रही हैं। आप कहीं भी जाकर उसको देख सकते हैं कि मोमोज खाने से आखिर क्या नुकसान होता है। चाउमीन बर्गर जो चीज़ें आप खा रहे हैं, क्या हमारे शरीर में जाके वो जल्दी से पच जा रहा है कि नहीं? हमारी पाचन अंग जो है उनको कितना मेहनत कर रहा है उनको पचाने के लिए। ये चीज़ें आपको तो पता नहीं है और किसी को पता नहीं होती हैं, लेकिन जब उसका नुकसान होता है तब वो परेशान हो जाते हैं और डॉक्टर के पास जाते हैं, कहते हैं भैया गैस बन गया है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो क्यों ना हम उन सब चीज़ों की जगह केला खा लें, संतरा खा लें। ये सब चीज़ें कितनी फ़ायदेमंद हैं। खाने के बाद पच तो जाता ही जल्दी, उसके साथ साथ हमारे शरीर को भी फ़ायदा पहुंचाता है। तो दोस्तों, आप भी अपने शरीर को स्वस्थ और निरोगी बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो में बताए गए चीज़ों को आप फॉलो करें। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। नमस्कार।